हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए Magadh university जो आपका बोध गया में है उसका उन्नीस इक्कीस यानी आपका जो सेशन उन्नीस इक्कीस है उसका हम फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन लेके आया। देखिए इसमें आपको मतलब कोर्स वन से यानी पेपर वन से कोर्स सिक्स तक यानी चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप से लेकर जनरल स्कूल एंड सोसाइटी तक आपको इसमें क्वेश्चन मिलेगा। देखिए प्रीवियस क्वेश्चन देखना क्यों जरूरी है, देखिए उसके आधार पर आप पैटर्न देखिए कैसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए जिनका सेशन मतलब बीस से बाईस होगा उनके लिए आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जानना बहुत जरूरी है। देखिए ये, ये आपका देखिए बीस में कोरोना के कारण एग्जाम नहीं हुआ था, तो इसका एग्जाम आपका मार्च दो हज़ार इक्कीस में हुआ था, समझे। तो उन्नीस इक्कीस सेशन वाला का फर्स्ट ईयर क्वेश्चन है। देखिए इसे प्रीवियस ईयर का भी हम क्वेश्चन डाल देंगे, जैसे अठारह बीस हुआ, अठारह बीस का फर्स्ट ईयर का होगा जिनका एग्जाम आपका उन्नीस में हुआ होगा, तो ये सब का हम क्वेश्चन आपको डाल देंगे। फिर प्रीवियस ईयर पंद्रह सत्रह हुआ, फिर सोलह अठारह हुआ, समझे, तो ये सब डाल देंगे। तो देखिए इसमें पहला पेपर आपका यहाँ पर लिखा हुआ है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप। देखिए एक और चीज़ है, इसका नोट्स मतलब मतलब इससे रिलेटेड मतलब कोई भी दिक्कत हो या नोट्स लेना होगा तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिएगा, आपको मतलब अवेलेबल करवा दिया जाएगा। पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर व्हाट्सएप आप कीजिएगा, इस पर आपको मतलब जो भी मतलब होगा वो आपको हेल्प कर दिया जाएगा। मतलब पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर आप व्हाट्सएप कीजिएगा, समझे। तो ये आपको क्या हो गया कि इस पर व्हाट्सएप कीजिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि पहला पेपर है आपका चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, और देखिए उन्नीस इक्कीस आपका सेशन हो गया, जिसका एग्जाम कब हुआ था आपका मार्च में हुआ था, बारह या तेरह मार्च से स्टार्ट हुआ था, हमको कन्फर्म नहीं लेकिन बारह या तेरह मार्च से हुआ था। मार्च दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ था, एग्जाम स्टार्ट हुआ था। और क्या लिखा, तीन आवर आपका फुल मार्क्स कितना था, अस्सी नंबर का था। आइए अब देखते हैं पेपर वन का क्वेश्चन। देखिए लिखा हुआ है Magadh university बोर्ड का लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन है खंड अ में है कि किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दे, मतलब आपका जगह प्रश्न होगा उसमें से कितना का प्रश्न देना है, कोई पांच का। पहला क्वेश्चन है कि define growth and development and describe its nature and principle, मतलब हिंदी में पढ़ देते, इंग्लिश में था, हिंदी में पढ़ देते कि वृद्धि और विकास को परिभाषित करें एवं इसकी प्रकृति एवं सिद्धांतों का वर्णन करें। फिर आपका दूसरा क्वेश्चन है कि describe the main effects of cognitive development of a child in detail, यानी एक बच्चे के संज्ञानात्मक विकास के महत्वपूर्ण पक्षों का सविस्तार वर्णन करें। फिर तीसरा क्वेश्चन आपका है कि explain social development in the context of school state it educational implication, मतलब सामाजिक विकास को स्कूल के संदर्भ में व्याख्या करें एवं इसके शैक्षिक निहितार्थों की वर्णन करें। फिर आपका चौथा क्वेश्चन है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन करें, यानी explain Piaget theory stage of cognitive development theory, मतलब चार स्टेज था उसके बारे में लिखना है। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन था कि describe the state of development and their characteristics, what are the role of parent and teacher in the solving problem, कह रहा है कि विकास के चरणों एवं विशेषताओं का वर्णन करें।
इसके समस्याओं के समाधान में माता पिता एवं शिक्षकों की भूमिका को लिखे। फिर आपका छठा क्वेश्चन है कि describe discuss the major conflicts and challenge of adolescence, कर रहा है किशोर के प्रमुख द्वंद्व एवं चुनौतियों की चर्चा करें। फिर सातवां आपका क्वेश्चन है कि critically analyse the major discourses associate with childhood, कर रहा है कि बाल्यावस्था संबंधी प्रमुख मुद्दे का आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। यानी आपको सात में क्वेश्चन देगा, दस नंबर का एक क्वेश्चन रहता है, देख लीजिए यहाँ पर, और कितना का जवाब आपका देना है तो आपको पाँच का देना है, समझे। सात में से आपको कितना का जवाब देना है, कोई पाँच का देना है, समझे। आइए अब देखते हैं आपका खंड बी में क्या कह रहा है कि लघुत्तरीय क्वेश्चन है आपका, ये कह रहा है कि शॉर्ट एनी टाइप क्वेश्चन, मतलब चार इसमें मतलब चार को जवाब देना है। कह रहा है कि निम्नलिखित में किन्हीं चार प्रश्नों को उत्तर दीजिए। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन है कि वृद्धि एवं विकास को प्रभावित करने वाले कारक। पहला क्वेश्चन है कि factor influencing growth and development. दूसरा इसमें क्वेश्चन है कि definition of socialization and society, मतलब सामाजिकरण को प्रभावित करे और समाज को, दोनों को। फिर तीसरा क्वेश्चन है कि भाषा विकास में शिक्षा की भूमिका पर प्रकाश डालें। फिर आपका चौथा क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत विभिन्नता को परिभाषित करें एवं इसके शैक्षिक निहितार्थों पर चर्चा करें। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन है कि किशोरों की प्रमुख विशेषताओं की व्याख्या करें। और आपका लास्ट क्वेश्चन है एफ नंबर है कि अभिवृद्धि और अभिवृद्धि और विकास में अंतर बताएं, यानी कि difference between growth and development, यानी इसमें आपको चार क्वेश्चन का जवाब देना है, समझे। इसमें कितना क्वेश्चन का देना है, चार क्वेश्चन का आपका जवाब देना है, छः में चार क्वेश्चन का। फिर आपका सी नंबर खंड है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या है कि answer all the question of the following, इसमें सभी क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, मतलब निम्नलिखित सभी प्रश्नों के उत्तर दे। पहला क्वेश्चन है कि बाल्यावस्था डैश डैश वर्ष की उम्र तक होती है, यानी छः से बारह, आप जानते हैं कि बाल्यावस्था कितना होता है, छः से बारह होता है। फिर दूसरा क्वेश्चन है कि डैश और डैश व्यक्तिगत विभिन्नता को प्रभावित करता था, आपका हो जाएगा वातावरण और जो आनुवांशिक होता है वो क्या करता है, व्यक्तिगत विभिन्नता को प्रभावित करता है। तीसरा आपका क्वेश्चन है कि डैश is a dash सृजनात्मकता के समकक्ष है, यानी कह रहा है कि सृजनात्मकता के समकक्ष कौन होता है, तो आपका ये जो है इसके बारे में आपको मतलब बताना है क्या होगा। फिर आपका है डी नंबर की किशोरावस्था डैश वर्ष की उम्र तक होती है, आप जानते हैं बारह से अठारह होता है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के डैश अवस्था होती है, चार होती है, जानवे करते हैं आप, समझे। तो ये आपका क्या होगा, पेपर वन आपका हो गया। अब आइए पेपर टू आते हैं। देखिए पेपर टू में आपका है कंटेम्प, जो पेपर टू का नाम है कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन है, देख लीजिए इसका भी सेशन उन्नीस से इक्कीस लिखा हुआ है। लिखा हुआ है पहला खंड में वही पांच क्वेश्चन का जवाब देना है। पहला क्वेश्चन है कि describe the educational goal of India society, मतलब भारतीय समाज में शैक्षिक लक्ष्यों का सविस्तार वर्णन कीजिए। फिर दूसरा क्वेश्चन है आपका कि what do you the mean by universalization of primary education, what is the provision made of in Indian constitution. प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण से आप क्या समझते हैं, भारतीय संविधान में इसके क्या क्या प्रावधान है। फिर आपका तीसरा है कि, कि what do you mean mean by the term equality of opportunity in education, describe the suggestion of national education policy nineteen eighty six of equality of opportunity in education, मतलब कह रहा है हिंदी में कि शैक्षिक अवसरों की समानता से आप क्या समझते हैं, शिक्षा के अवसर की समानता के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में सुझावों का वर्णन करें। फिर तीसरा आपका चौथा क्वेश्चन है कि describe the role of education in creative awareness about the fundamental duty, और आगे मौलिक कर्तव्य के प्रति जागरूकता पैदा करने में शिक्षा की भूमिका का वर्णन करें। फिर पांचवा आपका क्वेश्चन है कि describe the step taken by the government government for the education for the sense class, मतलब निर्बल वर्गों की शिक्षा के लिए सरकार के द्वारा उठाए गए कदमों की विवेचना करें। फिर आपका छठा क्वेश्चन है कि what do the mean by women empowerment, describe the role of education in women empowerment, मतलब महिला सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, महिला सशक्तिकरण में शिक्षा की भूमिका का वर्णन कीजिए। फिर आपका सातवां क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी describe the characteristic of the national education policy nineteen eighty six. फिर आपका आठवां क्वेश्चन है इसमें कि what do you the understand by the quality education, what step should be taken in achieve this describe, मतलब गुणवत्ता युक्त शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसे प्राप्त करने के लिए क्या क्या कदम उठाया जाना चाहिए, वर्णन करें। फिर आपका खंड बी है कि write short note of any four question, करा कि चार क्वेश्चन का जवाब देना है। पहला क्वेश्चन है कि नीति निर्देश तत्व की धारा इकतालीस, पैंतालीस और छियासी, यानी section forty one, forty five and forty six of directive principle of policy. फिर लिखा है आपका बी नंबर है शिक्षा और समाज में संबंध, यानी relation between education and society. तीसरा आपका क्वेश्चन है कि नेशनल इंटीग्रेशन, मतलब राष्ट्रीय एकता। फिर चौथा है आपका अनुसूचित जनजाति की शिक्षा में वर्तमान स्थिति, यानी present position of schedule tribe tribal in education. फिर आपका ई नंबर है कि लॉर्ड मैकाले की शिक्षा नीति, यानी education policy of Lord Macaulay. फिर आपका है एफ में है वर्धा एजुकेशन, यानी वर्धा एजुकेशन, वर्धा शिक्षा। फिर आपका खंड सी है कि फिल इन द ब्लैंक्स, आपका दस का ऑब्जेक्टिव रहेगा कि आर्टिकल डैश में कमजोर वर्ग के लोगों के शैक्षिक एवं आर्थिक हितों पर विशेष ध्यान, मतलब आर्टिकल कौन में कहा गया है, प्रोत्साहित किया जाता है। दूसरा है आर्टिकल, अब दूसरा क्वेश्चन इसमें शिमला शिमला सम्मेलन का आयोजन कब हुआ था। तीसरा आपका है कि आ ए आई सी टी का पूरा नाम क्या है। चौथा क्वेश्चन है आपका, इंग्लिश भी दिया है, हिंदी पढ़ देते हैं। डैश की भावना में देश प्रेम और देशभक्ति के तत्व निहित होते हैं। फिर आपका ई नंबर है कि एन सी टी का मुख्यालय कहाँ है। फिर आपका आगे लिखा है कि हंटर आयोग की नियुक्ति कब हुई थी। फिर आपका आगे लिखा है भारतीय संविधान का धारा छियासी डैश विषय पर संबंधित है। फिर आपका है कि N C N C E T का पूरा नाम, sorry N C E R T का पूरा नाम क्या है। फिर आपका है दसवां नौवां क्वेश्चन है कि यू जी सी का मुख्यालय कहाँ है। और दसवां क्वेश्चन है Kothari commission appoint in year दस का, मतलब कोठारी कमीशन की नियुक्ति कब हुई थी। अब आइए आपका learning and teaching course three का है।
पहला क्वेश्चन इसमें लिखा हुआ है खंड ए में कि पांच प्रश्नों का उत्तर देना है। इंग्लिश है what do you understand the teaching, describe in detail the three stage of teaching. मतलब कह रहा है कि शिक्षण से आप क्या समझते हैं, शिक्षण के तीन चरणों को विस्तारपूर्वक वर्णन किया। दूसरा आपका है कि अधिगम क्या है, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन करना, यानी what what is learning, describe the factor affecting affecting learning. तीसरा क्वेश्चन है कि what is intelligence, compare individual and group test of intelligence. मतलब बुद्धि क्या है, बुद्धि के व्यक्तिगत एवं सामाजिक सामूहिक परीक्षणों का तुलना करें। चौथा है क्वेश्चन आपका कि डिस्क्राइब मैच्योरेशन मैच्योर चौथा लिखा हुआ है define maturation, describe what is the relationship between maturation and learning. मतलब परिपक्वता को परिभाषित करें, परिपक्वता और अधिगम में क्या संबंध है वर्णन करें। पांचवा आपका है what is the understand the attention, describe what are the characteristics in the teaching learning process. मतलब अवधान से आप क्या समझते हैं, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में इसकी क्या विशेषता है वर्णन करें। फिर आपका है छठा क्वेश्चन है कि सामाजिक अधिगम क्या है, वर्ग में इसकी प्रक्रिया का वर्णन करें, यानी what is the social learning, describe it process in class. सातवां आपका है कि what is mine what is mean by creativity, describe what is importance in teaching. मतलब सृजन सृजनात्मकता से आप क्या अभिप्राय है, शिक्षण में इसकी क्या महत्व है वर्णन करें। आठवां क्वेश्चन है आपका कि what what do you understand by teacher education programme, describe it dimension. मतलब शिक्षा शिक्षण सॉरी शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम से आप क्या समझते हैं, इसके आयामों का वर्णन करें। फिर आपका खंड बी में है कि चार क्वेश्चन का जवाब देना है इसमें कि निम्नकांति में से किन्हीं चार पर चार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। पहला है आपका अभिप्रेरणा के मेस्लो सिद्धांत क्या है, दूसरा आपका है शिक्षण के चारों का शिक्षण के चारों का वर्णन करें, यानी explain the barrier of teaching. चरो है, चारों नहीं होगा या चर होगा, यहाँ पर गलती लिख दिया, चर होगा। सी नंबर है कि शिक्षण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की क्या भूमिका है, कि what is the role of teacher in teaching learning process. फिर आपका डी नंबर है कि what is Pavlov theory, मतलब पेवलोव सिद्धांत क्या है। फिर आपका ई नंबर है कि what do you understand reinforcement, मतलब पूर्वबलन से आप क्या समझते हैं। फिर आपका है कि समूह गति गतिकी के शैक्षिक महत्व का वर्णन करें, मतलब कह रहा है कि describe the education implication of group dynamic. फिर आप सी नंबर में आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा कि सही प्रश्न को उत्तर दे। पहला है कि मनोविज्ञान क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑप्शन दिया है, मन का विज्ञान है, व्यवहार का विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान, इनमें से कोई नहीं। फिर आपका दूसरा क्वेश्चन है कि what is the kind of fatigues, मतलब थकान के प्रकार कौन है, तो फिजिकल फैटिगस मतलब शारीरिक थकान, मानसिक थकान। सी नंबर है कि ए और बी दोनों, और चौथा आपका है इनमें से कोई नहीं। सी नंबर आपका क्वेश्चन है कि परिपक्वता शब्द किसने दिया था, जर्सिड, गेसल, वाइट और आइजेनक्स। मतलब आंसर याद रखिए कौन है। ई नंबर है कि हम कैसे सीखते हैं, हम करके सीखते हैं, किसने कहा था, तो पहला ऑप्शन है डॉक्टर मेस, दूसरा का है मोकम, तीसरा का है कोलसेनिक और चौथा इनमें से कोई नहीं। ई नंबर आपका है कि।
Full name of I A I C T. फिर एफ नंबर आया आपका कि किसने कहा था कि दो बालक में समान योग्यता नहीं होती है। फिर आपका अगला का है ऑप्शन भी दिया Hurlock, Sorensen, Crow and Crow, इनमें से कोई नहीं। अगला का है आपका सेंटर ऑफ एजुकेशन साइकोलॉजी, मतलब शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र क्या है, तो बालक शिक्षक पाठ्यक्रम, इनमें से कोई नहीं। फिर आपका है इसमें बालक आपका हो जाएगा आंसर। अब सोशल लर्निंग टेक प्लेस में सामाजिक अधिगम आरंभ होता है कहाँ, तो अलगावे में, भीड़ में, संपर्क से अदृश्य, मतलब इसका संपर्क हो जाएगा, सामाजिक अधिगम बोल रहा है तो। फिर आपका है थ्योरी, मतलब क्रिया प्रसूत अनुबंधन के साथ किसने दिया था, तो ये आपका इसमें क्या हो जाएगा, आपका स्किनर हो जाएगा। फिर आपका क्वेश्चन है कि सृजनात्मकता का मुख्य पहचान क्या है, तो आपका इसमें हो जाएगा नौ सृजन, मतलब नया क्रिएशन इसमें होता है। फिर आपका अब क्वेश्चन आपका लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम का है, उन्नीस इक्कीस लिखा हुआ है, कोर्स फोर है आपका। करा निम्नलिखित में किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दे। एक क्वेश्चन दस नंबर का होगा। पहला क्वेश्चन है कि भाषा अधिगम क्या है, कक्षा अध्यापन में भाषा के कार्यों की विवेचना करें, मतलब what do you the mean by language learning, discuss the function of language in the field of classroom teaching. दूसरा क्वेश्चन है आपका कि भाषा कौशल की व्याख्या उपयुक्त उदाहरणों के साथ करें, यानी discuss the skill of the language among with suitable example. तीसरा आपका है कि मातृभाषा का मानव जीवन में क्या महत्व है, प्राथमिक और माध्यमिक स्तर की शिक्षण व्यवस्था पर प्रकाश डालें, मतलब what is the importance of mother tongue in the human life, highlight and the primary and secondary level education system. फिर कह रहा है बी नंबर आपका है, सेक्शन बी है आपका, खंड बी है, निम्नलिखित में किन्हीं तीन, तीन का उत्तर संक्षिप्त में दे। पहला है आपका क्वेश्चन सुलेख लेखन का चार उपाय बताए। दूसरा आपका क्वेश्चन है कि श्रव्य कौशल का अर्थ महत्व को लिखे। तीसरा है भाषा अधिगम से आप क्या समझते हैं। चौथा क्वेश्चन आपका है डी नंबर है आपका कि दैनिक जीवन में भाषा का महत्व का प्रकाश डाले। और लास्ट आपका है कि पठन कौशल का अर्थ महत्व को लिखे। इंग्लिश में लिखा है, पढ़ लीजिएगा। अब खंड सी आते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसी सही का उत्तर सही उत्तर का चयन करें। आठ क्वेश्चन होगा। पहला क्वेश्चन है कि भाषा मदद करती है संप्रेषण में, वाचन में, शिक्षण संचार में, तो आप जानते हैं संप्रेषण में। दूसरा क्वेश्चन है कि पाठ्यक्रम शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है, तो आपको जानते हैं कि इसमें लैटिन शब्द से हुई है। आपका ऑप्शन भी दिया है फ्रेंच, लैटिन, हिंदी, इनमें से कोई नहीं। सी नंबर ऑप्शन है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है, स्वर, ध्वनि, अल्फ़ाबेट, शब्द। दिया क्या हो जाएगा इसका, ध्वनि हो जाएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजी भाषा में कुल कितने ध्वनि है, तो चौवालीस की छियालीस कुछ ऐसे ही होता है। डी नंबर है आपका क्वेश्चन। ई नंबर आपका है, हाँ चौवालीस है, इसमें ऑप्शन दिया तो चौवालीस का आपको याद आ गया है, चौवालीस होगा। ऑप्शन भी नीचा दिया है छब्बीस, पैंतालीस, चौवालीस और चौबीस। फिर दिया है कि भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन है, तो जानते हैं हिंदी है। फिर आपका है मातृभाषा सीखते समय कितने कौशलों का विकास अति आवश्यक है, तो चार तीन ऑप्शन दिया है, दो और एक। फिर दिया है भारतीय संविधान में में हिंदी को घोषित किया गया राष्ट्रीय भाषा है कि मातृभाषा है कि सांस्कृतिक भाषा है कि राजभाषा है, तो आपका राजभाषा, मतलब यहाँ जो ऑप्शन होगा राजभाषा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि लैंग्वेज द फॉर्म, भाषा के रूप क्या है, तो मातृभाषा है, अन्य भाषा है, ए और बी दोनों दिया, इनमें से कोई नहीं, ये सब बता दीजिएगा। फिर आपका है अगला का, अब अगला का आता है understanding understanding discipline and subject जो आपका है। पहला इसमें क्वेश्चन है कि दो का उत्तर देना है, define discipline describe its function and area, मतलब करें अनुशासन को परिभाषित करें, इसके कार्य एवं क्षेत्र का वर्णन करें। दूसरा क्वेश्चन है आपका कि पाठ्यक्रम से आपका क्या अभिप्राय है, पाठ्यक्रम निर्माण के प्रमुख सिद्धांतों एवं प्रकारों का वर्णन करें। फिर तीसरा आपका है कि पुस्तकालय से आप क्या समझते हैं, शिक्षा केंद्रों में पुस्तकालय की क्या उपयुक्तता है। सेक्शन बी में आ जाते हैं आप कि किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दें। पहला आपका है कि पाठ्यचर्या की रूपरेखा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन है कि शैक्षिक गुणवत्ता के निर्धारक तत्वों के सिद्धांतों का विवेचना करें। छठा आपका है कि विद्यालय पाठ्यक्रम में ज्ञान की क्या भूमिका है। सातवां आपका है कि बाल केंद्रित शिक्षा के मुख्य विशेषताओं एवं महत्व का वर्णन करें। आठवां है कि सहकारी शिक्षण क्या है व्याख्या करें। अब खंड सी में आते हैं, इसमें ऑब्जेक्टिव होगा आपका। पहला है कि, कि राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान तथा परीक्षण परिषद की स्थापना कब हुई, तो उन्नीस सौ इकसठ में, आप मालूम होगा। फिर दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सी विद्यालय का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, पुस्तकालय, भ्रमण, विद्यालय वाटिका, और चौथा ऑप्शन आपका साइकिल स्टैंड है। तो आप बता दीजिए कौन होगा। इंग्लिश भी लिखा हुआ है। थ्री नंबर क्वेश्चन है कि अध्यापक पुष्टिकरण कर कर सकता है अभ्यास द्वारा, दंड द्वारा, मूल्यांकन द्वारा और उपयुक्त सभी द्वारा। तो आप जानते हैं मूल्यांकन द्वारा होता है। फिर आपका तीसरा है कि अनुशासन में मुख्यतः कौन सी विशेषता अपनाई जाती है, तो ऑप्शन है मानस संरचना की, फिर अपनी विषय वस्तु की, तीसरा है अपने इतिहास एवं परंपरा की, और उपयुक्त सभी है। आइए अब अगले का देखते हैं कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक कौन है, तो शारीरिक और मानसिक कारक, सीखने की इच्छा, अभिप्रेरणा, उपयुक्त सभी। तो आप जानते हैं उपयुक्त सभी हो जाएगा। फिर अगले का है आपका, फिर अगले का आपका है कि शिक्षण में शिक्षण में बल दिया जाता है करके सीखना, व्यवहारात्मक, मनोरंजन और रुचि। तो आप जानते हैं इसका कौन हो जाएगा आपका कि शिक्षण में बल दिया जाता है करके सीखने पर। फिर आपका है कि शिक्षण को भाग निर्माता कहा जाता है, किसने कहा था? तो ये, ये जो कहेंगे आपका ऑप्शन हो गया गौरफीड डॉक्टर जाकिर हुसैन, तीसरा आपका डॉक्टर राधा कृष्ण और इनमें से कोई नहीं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि विद्यालय के प्रत्येक क्रिया के संगठन और प्रशासन का अंतिम दायित्व कौन होता है? तो प्रशासन, अध्यापक, प्रधानाचार्य और इनमें से उपयुक्त सभी। ये आपका हो गया। आइए आप देखते हैं जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी का क्वेश्चन है। पहला है आपका निम्नलिखित में किन्हीं दो को प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला आपका है कि लिंग क्या है, लिंग निर्माण में जाति, धर्म और संस्कृति की भूमिका का वर्णन करें। फिर दूसरा क्वेश्चन है कि लिंग भूमिका पुनर्बलन में जनसंचार जनसंचार के योगदान का वर्णन करें। फिर तीसरा आपका है कि लिंग असमानता की चुनौतियों को दूर करने में पाठ्यक्रम तथा पाठ्य पुस्तक की भूमिका बताएं। चौथा आपका है कि लिंगीय असमानता की चुनौतियों में संस्कृति की भूमिका का वर्णन करें। और फिर आपका है पांचवा खंड बी में कि निम्नलिखित में किन्हीं तीन का उत्तर दे। पहला है बालिका शिक्षा के सुधार हेतु आवश्यक सुझाव दे। दूसरा है कि लिंग असमानता को दूर करने में शिक्षा की भूमिका का वर्णन करें। तीसरा है कि विद्यालय में विद्यालय में लिंग से जुड़े मुद्दे कौन कौन से हैं। चौथा आपका है कि समाज में लिंग पहचान की भूमिका को सम, प्रक्रिया को समझाए। और पांचवा है कि पितृसत्तात्मक से आपका क्या था। सी में अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा सेक्शन सी में। पहला है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें कि बाल विवाह अवरोध अधिनियम में विवाह के लिए लड़कियों की आयु कितना है, तो आप जानते हैं अठारह वर्ष। दूसरा है आपका भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी, तो डॉक्टर प्रतिभा सिंह पाटिल। तीसरा आपका स्त्री की लज्जाभंग से संबंधित डैश भारतीय संविधान की धारा है। फिर आपका है चौथा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, आठ मार्च को मनाया जाता है। फिर आपका है कि बिहार में महिला की वर्तमान साक्षरता कितना है, तो जितना होगा उतना लिखिए। फिर है कि प्रथम महिला इंडियन एयरफोर्स कौन ऑफिसर कौन थी। फिर आपका है भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है। फिर आपका है घरेलू हिंसा अधिनियम डैश वर्ष में प्रभाव में आया, कब आया, ये सब आप लिख सकते हैं। तो ये आपका कोर्स वन से सिक्स तक हो गया, समझे। इसका आंसर उनसर चाहिए तो आप ले सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर दे दिए, समझे। Thank you.